ये मेरे हाथ में बंदूक है और इस बंदूक से जो है सिंचाई होती है, बारिश होती है, वो कैसे होती है। हमने सिंचाई के तकनीकों के बारे में बहुत सारे वीडियो किए हैं, लेकिन इसके बारे में हमने नहीं वीडियो किया। इसका नाम है Rain GUN. दोस्तों इस तकनीक के बारे में हम पूरा डिटेल में जानकारी लेने वाले हैं। इसका खर्चा कितना है, इसको यूज़ कैसे किया जाता है, इसको सेट कैसे किया जाता है, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, तो बहुत मज़ा आने वाला है। जो भी चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा और सब्सक्राइब करना फ्री में है। तो दोस्तों पहला तो ये देखिए, ये इसको बोला जाता है ये फ्लैप, जो कि ऐसे ऐसे होता है और ये जो है Rain GUN को 360 घुमाता है। इसके बाद इसमें आगे जो है नोज़ल होता है, ये एक और ये दो। कई Rain GUN में एक नोज़ल होता है, कई में दो होता है। इसके आगे एक स्क्रू होता है जिसको डिफ्यूज़र बोलते हैं। आप पानी को जो है काट सकते हैं आपके ज़रूरत के अनुसार। और यहाँ पे और कई सारी चीज़ें जो आपको LIVE DEMO में देखने को मिलेगी। तो देखिए अभी हम क्या करते हैं कि पहले इसको इंस्टॉल करते हैं, तब देखिए। लेकिन एक इंटरेस्टिंग बात मैं दोस्तों आपको बताना चाहूँगा, बीते 3-4 दिन से हम ये वीडियो शूट करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन बारिश ही आ रही थी। तो मैं और संजू भाई जो है कुछ दिनों से एक ऐप इस्तेमाल कर रहे हैं जिसका नाम है वेदर एंड रडार ऐप। उसमें हमने देखा कि आज बारिश नहीं होगी और हम शूट के लिए आज आ गए। तो ये देखिए वो ये ऐप है, इसमें जो है आपको आगे के 14 दिन का फॉरकास्ट दिखाता है, वेदर्स के अलर्ट्स दिखाता है। यहाँ पे अगर आप ओपन करेंगे तो ये रेन रडार है। इसमें मैप पे बहुत ही अच्छे तरीके से आपके लोकेशन के आसपास कितनी बारिश है वो ब्लू ब्लू यहाँ पे दिखाता है आपको। यहाँ पे ये टेम्परेचर रडार है, ये देखिए यहाँ पे ये विंड रडार है, हवा कितना तेज़ी से चल रही है आपको वो भी पता चलता है यहाँ पे। तो ऐसे अलग-अलग चीज़ें हैं यहाँ पे जो कि आपको दर्शाता है यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से और आपके लोकेशन वाइज। और सबसे खास बात दोस्तों क्या है कि इसमें जो है अगले 90 मिनट का आपको भी वेदर दिखाता है। इससे क्या है कि आपके खेत में आप स्प्रे कर सकते हैं, आपका डे टू डे जो काम चल रहा है, जो भी, चाहे आपका स्प्रे हो, सोइंग हो, आपका हार्वेस्टिंग हो, कोई भी काम चल रहा है, वहाँ पे आप फॉरकास्ट देख के आप काम कर सकते हैं। तो आपको वहाँ पे क्या होगा कि टाइम की बचत होगी और इजीली आपको फॉरकास्ट के बारे में जानकारी मिल जाएगी। और वो भी ये जानकारी पूरी फ्री में, आपको कोई पैसा नहीं देना है और बहुत ही सरलता से सीधे माध्यम से आपको पता चल जाती है। तो आप भी डाउनलोड कीजिए और खेती में जो है इसका ए टू जेड साइकिल में इस्तेमाल कीजिएगा और बाकी सारी चीज़ों में जैसे हम इस्तेमाल कर रहे हैं वहाँ पर भी कर सकते हैं। तो देखिए अब Installation की बात करें तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे आपको बताना चाहेंगे, मैं और संजू भाई यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे, लेकिन मैं आपको पहले बताता हूँ ये जो Rain GUN जहाँ पे फिट होती है इस पाइप को जो है सेट किया जाता है, ये ट्राईपॉड बोलते हैं इसको। चारों ओर से चार ऐसे स्टिक्स रहती है जहाँ पे इसको फिट किया जाता है। और ये जो पाइप है ऊपर से नीचे तक गई है, ये 1.5 इंच की पाइप है, ये जीआई पाइप है जो कि सड़न नहीं लगती इसमें। और ऊपर यहाँ पे इसको आप सेट भी कर सकते हैं। यहाँ से अगर ये स्क्रू ढीला करेंगे आप, ये देखिए, तो इस पाइप को आप ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर सकते हैं। आप इस Rain GUN को जो है 8-9 फीट हाइट तक इसको उठा सकते हैं ऊपर। अभी तो हमने बेस पे इसको सेट किया है।
जब आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आपको यहाँ पे क्या है कि ये हमारा दो इंची का पाइप है, यहाँ पे हमने रेड्यूसर लगाया है दो डेढ़ का, और डेढ़ इंची पानी हमने आगे यहाँ पे सप्लाई किया है। और ये हमने एम टी ए लगाया यहाँ पे, इसको फिट कर दिया लोहे के पाइप से पीवीसी पाइप में। ये देखिए बहुत ही ईजी है, कोई भी दुकानदार के पास आपको ये असेंबली मिल जाएगी। इसके बाद हमने यहाँ पे एक ये वॉल अभी जस्ट थोड़ी देर पहले लगाया क्योंकि ये पानी से जो है निकल रहा था, बार बार कीचड़ हो रहा था। और पीछे हमने पूरा एच डी पी पाइप लगाया, ये देखिए, ताकि इस Rain Gun को आप कहीं पे भी मूव कर सकते हैं, कहीं पे भी ले जा सकते हैं। तो अब हमारा मेन पार्ट क्या है, इसको पकड़ना तो संजू भाई इसे Rain Gun लगाना। तो हम ये टेफ्लॉन टेप जो है ये इसके ऊपर लगा देते हैं ताकि पानी का लीकेज ना रहे और आपको LIVE DEMO में पता चलेगा कि ये पानी कैसे 360 मार रहा है, इसके फ़ायदे क्या हैं, कितना दूर तक मारता है, कितना डिस्चार्ज देता है, कौन सी मोटर इसमें लगती है। बहुत सारे आपके मन में सवाल अभी आ रहे होंगे, सारे सवालों के जवाब मैं आपको देने वाला हूँ। यहाँ पे हमने इसको लगाया और ये फिट किया। ये देखिए Rain Gun सवा इंच आती है, डेढ़ इंच आती है, दो इंच आती है, लेकिन आपको पीछे से पानी जो है तीन इंची से आता है, उसको दो इंची में कन्वर्ट करके कनेक्ट करना पड़ता है। और पीछे अगर आपके पास ऐसा एच डी पी पाइप नहीं है तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, बस एक जगह फिट करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये हो गया हमारा यहाँ पे फिटिंग। अब हम मोटर चालू करेंगे। चलो संजू भाई मोटर चालू कर दो।
Five minutes later.
तो संजू भाई ने अभी हमारे मोटर चालू कर दिए और मोटर चालू करने के बाद हमने थोड़ा सा पानी यहाँ पे निकाल के देखा था कि कचरा वगैरह कुछ फंसा है तो उसको निकाल दिया है। तो दोस्तों एक Installation की एक चीज़ रह गया है यहाँ पे, अगर एच डी पी पाइप को अगर यहाँ पे कोई चीज़ से कनेक्ट करना चाहते हैं आप तो ये आपको लगेगा एम टी ए यहाँ पे ढाई से दो इंची का, यहाँ पे एक रेड्यूसर भी लगेगा। तो इसको यहाँ पे पाँच सौ रुपये की असेंबली आपको मार्केट में मिल जाएगी बना बना, ये लगानी पड़ेगी और एक हॉल आपको लगाना पड़ेगा आगे पानी को कंट्रोल करने के लिए। तो मैं यहाँ पे जो है ये हॉल को चालू करता हूँ, तो अभी आपको LIVE DEMO देखने को मिलेगा दोस्तों इस Rain Gun का। तो ये देखिए मैं यहाँ पे हॉल चालू करता हूँ और वो ये देखिए Rain Gun हमारी चालू हो गई। ये देखिए किस तरीके से बढ़िया तरीके से यहाँ पे पानी मार रही है, वाह गजब। तो जैसे कि मैंने आपको कहा था कि बंदूक की तरह पानी मारती है, ये देखिए धा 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 मार रही है, यहाँ पे कितना बढ़िया पानी मार रही है, वाह कमाल की। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको कहा था कि ये फ्लैप जो है इसको 360 घुमाने का काम करता है, तो ये ऐसे लड़ता है यहाँ पे ये, और पानी के जरिए ही इस, ये घूमता है और इसको 360 घुमाने का काम करता है। और जैसे कि मैंने आपको कहा था कि यहाँ पे ये एक यहाँ से पानी बाहर फेंकता है नोजल, और ये एक छोटा एक नोजल है। कई Rain Gun आती है जहाँ पे एक ही नोजल होता है और ऊपर नीचे वाला फ्लैप होता है, ऐसे अलग अलग मॉडल्स आते हैं, लेकिन काम वही करता है Rain Gun, बारिश तरह पानी गिराने का बस। उसके बाद ये जो है यहाँ पे ये देखिए, ये इसको डिफ्यूज़र बोलते हैं, इसको पानी को आप ऊपर नीचे काट सकते हैं। अभी देखिए पानी दूर जा रहा है और मैं यहाँ पे इसको सेट करूंगा तो बारिश की तरह पास में इसको गोल गोल घुमाइए। देखिए मैं अभी पानी को काट रहा हूँ, ये देखिए ऐसा काट भी सकते हैं यहाँ पे। और इसके इसमें दोस्तों क्या है कि अगर आप Rain Gun को सेट करना है 180 डिग्री, अभी तो क्या है फिलहाल ये देखिए ये 360 घूमता है, जैसे कि हम इसको घुमाऊँ तो पूरा 360 घूम रहा है। ये देखिए इसको मैं हाथ से घुमाता हूँ तो ये नॉर्मली घूमेगा लेकिन टाइम लगेगा, मैं आपको फास्ट घुमा के दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये देखिए ये पूरा ऐसे 360 घूमता है और यहाँ से अगर इसको सेट करेंगे तो ऐसे घूमता है। ये देखिए बंदूक की तरह ये काम करता है फास्ट, ये नॉब दबाओ तो दो, दो मोड है इसमें, फास्ट मोड है एक स्लो मोड है, तो दोनों मोड से आप काम कर सकते हैं। और इसमें एक ज़रूरी चीज़ क्या है कि ये जो चीज़ है ये देखिए, ये जो स्टील के लॉक है ना, आप इसको सेट कर सकते हैं। अब अगर आप इसको ऊपर लेंगे इस घाट में और यहाँ पर यहाँ पे लगाएंगे तो ये जहाँ पे यहाँ पे आएगा इसमें लड़ेगा, वापस आ जाएगा। इसको आप एंगल सेट कर सकते हैं, यहाँ से 90 डिग्री, 100 डिग्री, 180 डिग्री, इसको जहाँ मन हो वहाँ पे इसको सेट कर सकते हैं, इसको ऊपर लेके। तो चाहे जिस दायरे में आप पानी गिराना चाहते हैं गिरा सकते हैं। तो दोस्तों ये तो हुआ LIVE DEMO। अब आपको मैं एक और चीज़ ज़रूरी बताता हूँ, यहाँ पे रुक जाइए। ये सवा इंची का मॉडल है, इसमें 2 इंची 3 इंची अलग अलग मॉडल आते हैं। इसमें बड़ा गन आता है, डिफ्यूज़र जो पानी मारने का नोजल है वो भी बड़े आते हैं। इसकी Capacity जो है वो 30 मीटर है, यानी कि 100 फीट तक ये पानी दूर तक मारता है दोस्तों। जैसे कि अभी देख सकते हो, वो देखिए पानी कितना दूर मार रहा है, ये देखिए मैं इसको हिला रहा हूँ, ये देखिए 100 फीट तक पानी ये जाता है दूर तक। ये सवा इंची की है। ये पर सेकेंड जो है 1.5 लीटर से लेके 27 लीटर तक पानी डिस्चार्ज कर रहा है, पर सेकेंड में बात कर रहा हूँ। अगर आप इसमें 2.5 इंची 3 इंची बड़े मॉडल में जाते हैं दोस्तों, उसमें पर मिनट आपको कोई Rain Gun आती है 2000 लीटर पर मिनट में पानी मारता है, कोई Rain Gun आती है 4000 लीटर पानी मारता है। तो आपको जब दुकानदार से खरीदते हैं आपके पानी के अनुसार आपको डिस्चार्ज वाली Rain Gun लेनी है वहाँ पे समझ के, पहली चीज़ तो ये है। तो ये ऐसे अलग-अलग मॉडल आते हैं, अलग-अलग डिस्चार्ज का आता है। अब आप सोच रहे होंगे कि आपके मन में सवाल होगा कि मोटर हम कौन सी यूज़ करें, तो देखिए इसमें मोटर हमने 3 केजी का प्रेशर चाहिए, यानी कि 5 एचपी की मोटर चाहिए। अगर आप बड़ी Rain Gun लेती है तो 7 एचपी की मोटर चाहिए, उससे भी बड़ी लेते हैं ज़्यादा तो 12 एचपी की मोटर चाहिए। तो जैसी Rain Gun वैसे मोटर, दुकानदार से आपको पूछ के जो है वो मोटर के अनुसार ही आपको Rain Gun लेनी है और आपके पानी के अनुसार। इसकी कीमत क्या है? इसकी कीमत Rain Gun की 7000 कीमत है और पूरे ये स्टैंड की कीमत जो है 3000 है। तो टोटल हमें 10,000 की ये Rain Gun पड़ी है जो कि हमारे खेत में हमने लगाई है। और अभी सोयाबीन को हम सिंचाई यहाँ पे ये देखिए किस तरीके से कर रहे हैं दोस्तों। इसको कौन-कौन से फसल में आप लगा सकते हैं, जैसे कि अभी हम सोयाबीन में यहाँ पे हैं, जो छोटी कद की फसलें हैं मिलेट्स वगैरह, उसमें सारे ऑयल सीड्स है, उसमें भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारे फसलें में आपके अनुसार आप लगा सकते हैं, बस वेजिटेबल में आप इसको नहीं लगा सकते हैं। इसका ड्रॉबैक एक चीज़ है मेरे अंदाज से कि जहाँ पे हवा आती है, हवा के से, हवा से रिवर्स पानी आने लगता है, आगे पानी नहीं जाता है। इस Rain Gun के मेजर फायदे क्या होते हैं, आपके मन में सवाल आ गया। देखिए सबसे पहले तो बारिश की तरह ऊपर से पानी गिरता है तो क्या होता है कि हवा में जो नाइट्रोजन है वो फसल को लागू हो जाता है। दूसरा जो डस्ट है वो जो पूरा का पूरा बैठ जाता है, आपकी फसल के आसपास जो है पूरा साफ सुथरा अच्छा रहता है और फसल आपकी जो है एक जैसे बराबर ग्रो करती है और फसल में जो है नेचुरली पानी मिलता है, जैसे बरसात का पानी मिलता है। इसका नुकसान कुछ नहीं है और पानी की बचत जो है 50% जो है पानी की बचत हो जाती है आपके फसल में दोस्तों। एक एकड़ में एक Rain Gun लेंगे और 4 बार हिला लेंगे एचडीपी पाइप में लगा के, तो पूरा एक एकड़ आपका यहाँ पे कवर हो जाएगा। तो ये जानकारी कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आप मुझे जरूर बताइएगा, क्योंकि कमेंट करना फ्री है दोस्तों, जरूर बताइएगा। और आखिरी ये दूसरा वाला मोड लगा के हम इस वीडियो का अंत करते हैं। धा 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 दोस्तों, इस वीडियो को ढेर सारा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों ना भूलिएगा। वावर है तो पावर है। धन्यवाद।